नीमत जीले में दो बुन जिंदगी की पल्स पोलियो अभियान गुनिस जनवरी से 21 जनवरी तक मनाय जा रहा है। आज इस कड़ी में कुकरेश्वर में जीरो से पांच वर्ष की बच्चों को पोलियो की दवा पिला कर स्वास्त विभाग की टीम ने माता और भेनों को समझा इस देकर कहा कि समय समय पर बच्चों को आवशर टीके और दवा जरूर पिलाए। यह देश का भावीशे अपना भारत देश पोलियो मुक्त हो रहा है। इसमें आप सहभागिता निभाय और देश का जोल भावीशे बनाए। आज जो हमारे कुकड़ेश्वर के आसपास चेत्रों में पल्स पोलियो अभियान जो चल रहा है इसमें मैं समस्त चेत्रवासियों से निवेदन करता हूँ कि जीरो से पांच वर्स के बच्चे बच्चीयों को अपने माता पिता पोलियो सेंटर पर ले जाके पोलियो उनको द दवाई बने ये इस दवाई का लाब जनता तक पहुचे बच्चों तक पहुचे यही निवेदन में चेत्र की जनता से करना चाहता हूँ और स्वास्त विवाग के अधिकारियों को भी बहुत धन्यवाद दिना चाहता हूँ कि जो बच्चे सिंटर तक आते हैं और बायच पुचित नहीं हो स्वस्त हो तंदुरुस्त हो और आने वाले भारत के भविश्यों इसलिए निवेदन है कि चल रहे अभियान में आप संकल्प लेकर अपने आंगनवाडी के अंदर पर जाकर पल्स पोल्यों अभियान के तहट बच्चों को पल्स पोल्यों की दवा पिला है और सथ भारत के लिए पुरे सब्स पोल्यों अभियान राष्ट वियापी अभियान है यह पोल्यों से पूरे राष्ट को मुक्त करने का अभियान है भारत सरकार स्वास्त मंत्रा ले इस माद्यम से गाउं गाउं तक बच्चे बच्चे तक कारी करताओं के माद्यम से अ अभ्यान चला रहा है जीरो से पांच वर्ष तक के बच्चों को दवाई पिलाना जरूरी है माता पिता परिवार जन इस अभ्यान का हिस्सा बने और अपने अपने बच्चों को केंदर पर ले जाकर दवाई पिलाएं इससे हम एक मजबूत राष्ट की और बढ़ेंगे तथ 29 बुद पर दवाई पिलाई जा रही है आसपास के सभी गावों में एवं प्रापर कुपडश्वर में 12 जगें दवाई पिलाई जा रही है इसमें दिनांक 19, 20 और 23 दिन यह बल्स पोलियो अभियान निरंतर चालू रहेगा मैं सभी माता पिता अभिवावों से अनुरोद भारत को उलियो मुक्त बनाने में हमका हमारा सयोग करें स्वास्ति विबाग आपके साथ है जैहिन जैवारत मनासा से दस्रत नागदा की रिपोर्ट